Hello friend, welcome to my channel exam store. Friend, जैसा कि कल आप मैंने आपको संसद के बारे में बताया था, भारतीय संसद के बारे में, तो वो आपको अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। आज मैं उसी का कुछ एमसीक्यू लेके आया हूँ जो तैंतीस क्वेश्चन है, आपको काफ़ी पसंद आएगा। और इस टाइप के क्वेश्चन लगातार विगत परीक्षाओं में I S, P C S और भी अन्य U P S C, triple S C, S S C, okay friend, इन सब में पूछा गया है। तो बहुत ही अच्छे क्वेश्चन है ये तैंतीस क्वेश्चन। तो जो मैं कल पढ़ाया था, देखता हूँ अगर आपने अच्छे से पढ़ा होगा तो ये क्वेश्चन आप लोग सॉल्व कर पाएंगे। ओके फ्रेंड, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन जो है, भारत की संघीय व्यवस्थापिका को किस नाम से जाना जाता है? जो आपके फर्स्ट ऑप्शन है लोकसभा, राज्यसभा, प्रतिनिधि सभा और संसद। तो इसका आपको जवाब देना है कि इसका फर्स्ट ऑप्शन का कौन सा सही है, करेक्ट आंसर बताइए। तो पहले का जो है डी ऑप्शन, भारत की संघीय व्यवस्थापिका, मैंने कल ही आपको बताया था कि संसद को क्या है, संघीय व्यवस्थापिका के नाम से भी जाना जाता है। तो इसका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो पहले का करेक्ट आंसर जो है डी ऑप्शन। ओके फ्रेंड, अब सेकंड क्वेश्चन देखिए, भारतीय संसद के कितने सदन हैं? तो मैंने आपको पहले ये भी बताया था कि सदन किन किन लोगों से मिलकर बनाता है। सदन तीन लोगों से मिलकर बनता है, राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा। इसमें पूछ रहा है भारतीय संसद के कितने सदन हैं, तो सदन सिर्फ दो ही हैं। कौन कौन से? एक है लोकसभा और दूसरा है राज्यसभा। ओके फ्रेंड, मैंने ये भी बताया था कि लोकसभा अस्थायी होता है और राज्यसभा अस्थायी सदन होता है। इसका विघटन किया जा सकता है लोकसभा का, लेकिन राज्यसभा का विघटन नहीं होता है। ओके फ्रेंड, तो इतनी जानकारी पर्याप्त रहेगी। थर्ड क्वेश्चन हम लोग पढ़ते हैं, संसद के किस सदन को प्रतिनिधि सभा भी कहा जाता है? तो आपको इसका आंसर देना है लोकसभा को, राज्यसभा को, उपयुक्त दोनों को, या डी इनमें से किसी को नहीं। तो आपके जवाब कौन से हैं, आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो संसद के किस सदन को प्रतिनिधि सभा भी कहा जाता है? तो तीसरे का ए ऑप्शन सही है, बिल्कुल सही जवाब है। अगर जो लोग ए ऑप्शन बता रहे हैं लोकसभा को, उनका बिल्कुल सही है। अब हम लोग फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं, संसद संसद का लोकप्रिय सदन कौन सा है? लोकसभा, राज्यसभा, उपयुक्त दोनों, या इनमें से कोई नहीं। तो आपका ऑप्शन कौन से है? संसद के लोकप्रिय सदन कौन से हैं? तो संसद के लोकप्रिय सदन जो है आपके बताना है इसमें से। ओके फ्रेंड, तो आपका कौन सा है? लोकसभा। अगर लोकसभा पे मार रहे हैं तो बिल्कुल सही जा रहे हैं आप। ओके फ्रेंड, नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग ये देखिए, भारतीय संसद के पांचवा हम लोग करने हैं, संसद का अस्थायी सदन कौन सा है? तो संसद का अस्थायी सदन आपको मैंने बताया है, अभी पीछे ही बताया, लोकसभा, राज्यसभा, उपयुक्त दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो आपको बताना है अस्थायी सदन कौन सा है? लोकसभा जो होता है अस्थायी होता है, राज्यसभा अस्थायी सदन होता है। तो इसका कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा? यानी पांचवे का बी ऑप्शन जो है बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगर बी ऑप्शन आप बता रहे हो तो बिल्कुल सही बता रहे हो फ्रेंड। सिक्स क्वेश्चन देखिए, भारतीय संसद में शामिल है केवल लोकसभा, केवल राज्यसभा, केवल लोकसभा एवं राज्यसभा, या लोकसभा, राज्यसभा एवं राष्ट्रपति। तो आपको बताना है छठे का कौन सा आंसर सही है, लोकसभा, राज्यसभा एवं राष्ट्रपति। मैंने अभी आपको बताया कि संसद किन किन लोगों से मिलकर बना होता है, लोकसभा, राज्यसभा एवं राष्ट्रपति, यानी तीनों लोगों से मिलकर बनता है। तो इसका करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा? डी ऑप्शन। अगर आप डी ऑप्शन मारते हैं तो बिल्कुल करेक्ट आंसर है आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन अब हम लोग देखते हैं सेवेंथ नंबर, ओके फ्रेंड, ये देखिए सी जी पी एस सी में पूछा गया क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रावधान भारतीय संविधान के अंतर्गत संसद के सदस्यों को विशेष अधिकारों तथा उन्मुक्तियों को निर्धारित करता है? जो आपके आंसर है आर्टिकल 104, आर्टिकल 105, आर्टिकल 82, आर्टिकल 117। तो सेवेंथ क्वेश्चन का आंसर दीजिए, ये मैंने आपको नहीं पढ़ाया था, तो इसका आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 105। ओके फ्रेंड, तो जो लोग बी ऑप्शन कर रहे हैं बिल्कुल करेक्ट है, अनुच्छेद 105। निम्नलिखित में से कौन सा संसद का अनन्य भाग्य नहीं है? तो आपको पहले पता है संसद तीन लोगों से मिलकर बनता है, राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा। क्या इसमें अलग है, डिफरेंट? उपराष्ट्रपति। तो हम लोग इसमें से कौन सा ऑप्शन करेक्ट मारेंगे? बी ऑप्शन, उपराष्ट्रपति जो है नहीं होता है संसद का भाग। भारत के संविधान में कहा गया है कि भारत की संसद के तीन अंग होते हैं, इनमें से एक है लोकसभा, दूसरा राज्यसभा, जबकि तीसरा अंग कौन सा छूट रहा है आप बता सकते हैं? तो राष्ट्रपति छूट रहा है। ओके फ्रेंड, तो इसका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? नाइन्थ का ए ऑप्शन आप करेक्ट मार रहे हैं। अगर ए ऑप्शन बता रहे हैं तो बिल्कुल सही जवाब है आपका, यानी नाइन्थ का ए ऑप्शन करेक्ट है। भारतीय संसद के कितने अंग होते हैं? तो आप बता सकते हैं भारतीय संसद के कितने अंग होते हैं फ्रेंड? भारतीय संसद के तीन अंग होते हैं। सदन कितने होते हैं? दो, लोकसभा एवं राज्यसभा। ओके फ्रेंड, तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? यानी टेंथ का बी ऑप्शन आप बता रहे हैं तो बिल्कुल सही जा रहे हैं। इलेवेंथ नंबर हम लोग देखते हैं, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में कहा गया है कि संघ के लिए एक संसद होगी जो कि राष्ट्रपति और दो सदनों से मिलकर बनेगी? इलेवेंथ का जो आपके ऑप्शन है आर्टिकल 74, आर्टिकल 79, आर्टिकल 80, आर्टिकल 85। तो इलेवेंथ का आंसर कौन सा हो जाएगा? आर्टिकल इलेवेंथ का आंसर हो जाएगा बी, अनुच्छेद 79। कौन सा हो जाएगा? अनुच्छेद 79, यानी बी ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब ट्वेल्थ क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित कथनों में कौन असत्य है? रॉन्ग ऑफ से पूछ रहा है, पहले क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा, बहुत लोग यही गलत कर देते हैं। तो लोकसभा को संसद का प्रथम सदन कहा जाता है, राज्यसभा को संसद का द्वितीय सदन कहा जाता है, राज्यसभा एक अस्थायी सदन है, लोकसभा का लोकप्रिय सदन है। तो आपको बताना है इसमें से असत्य कौन सा है, मैंने आपको बताया है, तो आप बताइए बारह का कौन सा आंसर आप कर रहे हो? देखिए राज्यसभा जो होता है अस्थायी सदन होता है, अस्थायी सदन नहीं होता है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन। अगर आप सी ऑप्शन कर रहे हैं तो बिल्कुल सही जवाब है। थर्टीन क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित कथनों में कौन सा सही है? इसमें सही पूछ रहा है, ट्रू पूछ रहा है। तो लोकसभा भारतीय जनता की प्रतिनिधि सभा है, राज्यसभा संसद का उच्च सदन है, राज्यसभा राज्यों का प्रतिनिधित्व करता है, उपयुक्त सभी। तो कौन सा सारे ऑप्शन सही है, तो इसका कौन सा ऑप्शन सही हो जाए? अगर थर्टीन का डी ऑप्शन आप बता रहे हैं तो बिल्कुल सही जा रहे हैं, आपका जवाब बिल्कुल सही है, यानी थर्टीन का डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। अब हम लोग फोर्टीन क्वेश्चन देखते हैं, संसद का निम्न सदन एवं उच्च सदन क्रमशः कौन है? तो निम्न सदन हम लोग किसको कहते हैं, उच्च सदन किसको कहते हैं? आपके जो विकल्प हैं राज्यसभा एवं लोकसभा, लोकसभा एवं राज्यसभा, लोकसभा एवं विधानसभा, राज्यसभा एवं विधानसभा। तो फोर्टीन का आप कौन सा आंसर कर रहे हो? तो बी ऑप्शन अगर आप कर रहे हो तो निम्न सदन हम लोग लोकसभा को कहते हैं और उच्च सदन राज्यसभा को कहते हैं। आप कमेंट बॉक्स में बताइए कौन सा अस्थायी सदन है और कौन अस्थायी सदन है।
संसद को भंग करने के लिए कौन सा सक्षम है? तो संसद को भंग करने के लिए कौन सक्षम है? मैंने कल आपको पढ़ाया था, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी हो तो प्लीज़ जाके देखिए, उसका मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवा दूंगा। तो पंद्रह का ए ऑप्शन, राष्ट्रपति चाहे तो संसद को भंग करने के सक्षम है। ओके फ्रेंड, तो पंद्रह का अगर आप ए ऑप्शन मार रहे हो तो बिल्कुल सही जवाब है आप, यानी फिफ्टीन का ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर है। भारतीय संसद की संप्रभुता प्रतिनिधित्व है, तो आपके ऑप्शन है भारत के राष्ट्रपति की शक्तियों से, न्यायिक समीक्षा से, विपक्षी दल के नेताओं से, या भारत के प्रधानमंत्री की शक्तियों तो। तो सिक्सटीन का अगर ऑप्शन आप बी मार रहे हो तो बी आपका बिल्कुल सही है, न्यायिक समीक्षा से। मैं थोड़ा स्पीड से इसलिए करा रहा हूँ कि आपका टाइम ज़्यादा ना लगे, आपको टाइम टेकिंग ना लगे। ओके फ्रेंड, इसलिए मैं थोड़ा स्पीड लेके चल रहा हूँ। सत्रह क्वेश्चन देखिए, संसद के कितने सत्र होते हैं? तो संसद के कौन आपके ऑप्शन है बजट सत्र, मानसून सत्र, शीतकालीन सत्र, डी उपयुक्त सभी। तो कौन सा जवाब सही हो जाएगा? सत्रह का, सत्रह का डी ऑप्शन, यानी संसद, संसद के कितने सत्र होते हैं? तो बजट सत्र, मानसून सत्र, शीतकालीन सत्र, उपयुक्त सभी, यानी डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, सारे सत्र होते हैं ये। संसद के दो क्षेत्रों के बीच अधिकतम कितना अंतराल दिया जाता है? ये बहुत एस एस सी दो टू थाउजेंड फोर्टीन में क्वेश्चन पूछा गया है। देखिए फ्रेंड, जो आपका ऑप्शन है one month, three month, six month या ट्वेल्व मंथ, तो कौन सा ऑप्शन सही है? इसका सी ऑप्शन, सिक्स महीने का। कितने का अंतराल होता है? छः महीने का अंतराल होता है। ओके फ्रेंड, नाइनटीन क्वेश्चन हम लोग देखते हैं और इसको रीड करते हैं अच्छे से। तो नाइनटीन क्वेश्चन आपका दिया है, संसद के दोनों सदनों का संयुक्त अधिवेशन आयोजित होता है। जो ऑप्शन है आपके, ऑप्शन है इसमें कुछ पॉइंट दिए हैं, भारत के राष्ट्रपति के निर्वाचन के लिए, भारत के उपराष्ट्रपति के निर्वाचन के लिए, या संविधान के संशोधन से संबंधित विधेयक को पारित करने के लिए, एक ऐसे विधेयक पर विचार करने उसे पारित करने के लिए जिस पर दोनों सदनों में मतभेद हो, निम्नलिखित कूटों में सही उत्तर चयन कीजिए। तो आपके ऑप्शन है एक एवं चार, बी ऑप्शन है थ्री एवं फोर, सी ऑप्शन है एक और दो, ओके फ्रेंड, और लास्ट ऑप्शन है केवल फोर। तो कौन सा करेक्ट आंसर है? केवल फोर, यानी डी ऑप्शन इनका बिल्कुल सही है। ओके फ्रेंड, ट्वेंटी क्वेश्चन देखिए, भारतीय संसद के दोनों सदनों के संयुक्त बैठक किस संबंध में होती है? संविधान संशोधक विधेयक से, वित्त विधेयक से, साधारण विधेयक से, भारत के उपराष्ट्रपति का निर्वाचन। ये क्वेश्चन यूपी पीसीएस 1997 में यानी उन्नीस सौ सत्तानवे में पूछा गया है। ओके फ्रेंड, तो अगर आप इसका आंसर सी ऑप्शन बता रहे हैं साधारण विधेयक के लिए, तो बिल्कुल सही जवाब है आपका। भारतीय संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक साधारण विधेयक के संबंध में होती है। अब हम लोग 21 क्वेश्चन देखते हैं, 21 साधारण विधेयक से संबंधित गतिरोध को दूर करने के लिए संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक कौन बुलाता है? तो आपको पता है दोनों सदनों की संयुक्त बैठक कौन बुला सकता है। 21 क्वेश्चन का जवाब आप लोग दीजिए। राष्ट्रपति, मंत्रिपरिषद, लोकसभा अध्यक्ष, राज्यसभा का सभापति। 21 का ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर है।
ट्वेंटी टू, लोकसभा एवं राज्यसभा की संयुक्त बैठक कब होती है? राष्ट्रपति जब बुलाए, लोकसभा एवं राज्यसभा में मतभेद मतभेद होने पर या संसद का सत्र शुरू होने पर या इनमें से कोई नहीं। तो बाईस का आपका जवाब कौन सा है? आप बिल्कुल करेक्ट बता रहे हैं, बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट जवाब है। लोकसभा एवं राज्यसभा का मतभेद होने पर ये क्या संयुक्त बैठक होती है। संसद के दोनों सदनों के साथ बैठने पर निम्न होता है, क्या होता है? भारत के राष्ट्रपति का चुनाव, संविधान संशोधन बिल को स्वीकार करना, एक बिल जिस पर दोनों सदन सहमत न हो उस पर विचार करना और पास होना, भारत के राष्ट्रपति का चुनाव। तो तेईस का अगर आप सी ऑप्शन मार रहे हैं तो बिल्कुल सही जवाब है, एक बिल जिस पर दोनों सदन का सहमत न हो उस पर विचार करना और बिल को पास करना होता है। अब हम लोग ट्वेंटी फोर क्वेश्चन देखते हैं। यदि किसी सामान्य विधेयक पर राज्यसभा और लोकसभा के बीच गतिरोध आता है तो उनका समाधान कौन करेगा? ट्वेंटी फोर क्वेश्चन का आपका जवाब बताइए। ए राष्ट्रपति, बी मंत्रिपरिषद, सी संसद का संयुक्त सत्र या उच्चतम न्यायालय। ये एसएससी 2013 में क्वेश्चन पूछा गया है, तो इसका सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। संसद का संयुक्त सत्र जो होता है ये लोकसभा एवं राज्यसभा के जो गतिरोध होता है उसका समाधान करता है। अब ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। ओके फ्रेंड, पच्चीसवां क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। स्वतंत्र भारत के संसदीय इतिहास में अभी तक कितनी बार संयुक्त बैठक बुलाई गई है? आपका ऑप्शन है दो बार, चार बार, तीन बार, पाँच बार। ओके फ्रेंड, तो पच्चीसवें का आपका अगर जवाब सी ऑप्शन है तीन बार, तो बिल्कुल करेक्ट आंसर है तीन बार। क्या राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति कभी संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता करते हैं? छब्बीस का आपका आंसर है। अगर बी ऑप्शन आप बता रहे हैं कभी नहीं, तो बिल्कुल सही जवाब है कभी नहीं। राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता करते हैं। सत्ताईस क्वेश्चन देखते हैं। संसद के दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री या लोकसभा अध्यक्ष? सत्ताईस का बिल्कुल सही जवाब दीजिए आप लोग। लोकसभा अध्यक्ष जो है करता है अध्यक्षता। कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष। संसद के दोनों सदनों में संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष। अब ट्वेंटी एट क्वेश्चन देखिए, संसद के संयुक्त बैठक को कौन संबोधित करता है? प्रधानमंत्री, स्पीकर, डिप्टी स्पीकर या राष्ट्रपति? ट्वेंटी एट क्वेश्चन, संसद के संयुक्त बैठक को कौन संबोधित करता है? ट्वेंटी एट का, तो इसका डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर है। राष्ट्रपति कौन करता है? प्रेसिडेंट जो है संबोधित करते हैं, एड्रेस करते हैं। ओके फ्रेंड, ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। भारत की संसद के दोनों सदनों के संयुक्त बैठकों बैठकें किस लिए आयोजित की जाती है? भारत के राष्ट्रपति को निर्वाचित करने के लिए, भारत के उपराष्ट्रपति को निर्वाचित करने के लिए, संविधान संशोधन विधेयक को अंगीकार करने के लिए, उस विधेयक पर विचार करने तथा उसे पारित करने के लिए। जिस पर क्या हो रहा है? जिस पर दोनों में मतभेद हो रहा है। ये एनडीए में क्वेश्चन पूछा गया है उनतीसवां नंबर, तो इसका कौन सा जवाब हो जाएगा? डी ऑप्शन। चुनाव तो होगा नहीं, ए बी वैसे ही कट गए, संशोधन विधेयक को अंगीकार करने के लिए भी नहीं होगा, तो डी ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है ट्वेंटी नाइन का। ओके फ्रेंड, एनडीए 2014 में क्वेश्चन पूछा गया है।
अब हम लोग थर्टी क्वेश्चन देखते हैं। ये देखिए, संसद के संयुक्त अधिवेशन में विधेयक पारित होता है। दोनों सदनों के कुल सदस्यों के समान बहुमत द्वारा, दोनों सदनों के कुल सदस्यों को दो तिहाई बहुमत द्वारा, दोनों सदनों के कुल उपस्थित तथा मतदाता सदस्यों के समान बहुमत द्वारा, दोनों सदनों के कुल उपस्थित तथा मतदाता सदस्यों को दो तिहाई बहुमत द्वारा। तो थर्टी का कौन सा क्वेश्चन सही है? सी ऑप्शन अगर आप बता रहे हैं तो बिल्कुल सही जवाब है, दोनों सदनों के कुल उपस्थित तथा मतदाता सदस्यों के समान बहुमत द्वारा। अब हम लोग इकतीस क्वेश्चन देखते हैं। संविधान संशोधन प्रस्ताव के संबंध में दोनों सदनों में मतभेद होने की स्थिति है। लोकसभा की इच्छा अनुसार पारित होता है, राज्यसभा की इच्छा अनुसार पारित होता है, या संयुक्त अधिवेशन में फैसला होगा या प्रस्ताव गिर जाएगा। तो थर्टी वन क्वेश्चन का अगर आप डी ऑप्शन बता रहे हैं, प्रस्ताव गिर जाएगा, तो बिल्कुल सही जवाब है आप। मतभेद होने की स्थिति में यही होता है, प्रस्ताव गिर जाएगा। ये आपका मेरा आज का सेकेंड लास्ट है। संसद की कार्रवाई सूची में प्रथम विषय कौन सा होता है? शून्यकाल, प्रश्नकाल या ध्यान आकर्षण प्रस्ताव या स्थगन प्रस्ताव। तो संसद की कार्रवाई सूची में प्रथम विषय होता है प्रश्नकाल का। किसका होता है? बी ऑप्शन अगर आप बता रहे हो तो बिल्कुल सही जवाब है। बत्तीस का आपका बी ऑप्शन सही है। थर्टी थ्री क्वेश्चन देखते हैं, कौन सी प्रथा संसदीय प्रणाली को भारत की देन है? शून्यकाल, कटौती प्रस्ताव, स्थगन प्रस्ताव या मंत्रालयों के मार्गों को गिलोटिन किया जाना। ओके फ्रेंड, थर्टी थ्री का तो थर्टी थ्री का आपका आंसर है कौन सा? ए ऑप्शन, शून्यकाल। शून्यकाल जो है ये बारह बजे से एक बजे के बीच के टाइमिंग की होती है, जो भारत ने दिया है। ओके फ्रेंड, तो इसी को शून्यकाल भी कहते हैं। तो ये रहा आज का थर्टी थ्री क्वेश्चन जो मैंने कल आपको टॉपिक पढ़ाया था संसद और उसके एम सी क्यू रहे। ओके फ्रेंड, इसी तरह आई होप अगर आपको पसंद आए तो आप लोग हमको कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, कोई भी टॉपिक दीजिए उसके क्वेश्चन आंसर भी मैं कराता रहूँगा। अगर वीडियो पसंद है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Love you all.